Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम बात करेंगे आप Apni TV Mein Koe Bhi App को कैसे install करेंगे, ठीक है। So first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. Okay, so देखिए टीवी में ऐप को install करने के लिए काफ़ी सारे ऑप्शंस रहते हैं। लाइक अगर आपके पास Smart TV है तो भी हम आपको उसमें कैसा तरीका है वो हम बताएंगे, और अगर आपके पास एंड्रॉयड टीवी है तो भी हम आपको उसका तरीका बताएंगे, ठीक है। तो अगर आपके पास स्मार्ट है एंड्रॉयड टीवी होगी तो आपके पास में एक ऑप्शन मिलेगा स्टोर का, ठीक है। जैसे ये अभी हमारा पीसी है जिसमें माइक्रोसॉफ्ट स्टोर है, तो यहाँ पे हम देखिए कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पे हम देख पा रहे हैं, कोई भी एप्लीकेशन हम यहाँ पे जैसे कि WhatsApp को ही हमें install करना है तो WhatsApp हमें यहाँ पे शो करेगा। हम सिंपल WhatsApp पे क्लिक करके हम इसको install कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपके पास में एप्लीकेशन install करने का कोई भी स्टोर नहीं है तो आप अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए, लाइक आप लोग अपना जो है गूगल ओपन कर लीजिए, ठीक है। गूगल ओपन करने के बाद जैसे हम यहाँ पे नेटफ्लिक्स को install करना चाहते हैं तो नेटफ्लिक्स, ठीक है, नेटफ्लिक्स इन, नेटफ्लिक्स इन हम कर देंगे Smart TV, ठीक है। हम Smart TV पे कर देंगे और यहाँ पे आपको पूरा सिस्टम तरीके से बता देगा कि आपको क्या क्या करना है, ठीक है। अब देखिए how to use Netflix on your Samsung TV, ठीक है, हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से अगर आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा तो देखिए काफ़ी सारे आ, वैसे Smart TV में आपको नेटफ्लिक्स तो देखने को मिलता ही मिलता है, बट हमने यहाँ पे एग्जांपल आपको दिया नेटफ्लिक्स का। आपके पास नेटफ्लिक्स तो होगा ही डेफिनेटली, तो आपको कोई भी दूसरा एप्लीकेशन जैसे कि हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं WhatsApp, ठीक है, WhatsApp Smart TV, ठीक है। और अगर आपके पास WhatsApp Smart TV के लिए अवेलेबल ना हो तो आप यहाँ से WhatsApp login, WhatsApp web TV कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से आप लोग डायरेक्टली लॉगिन भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा इंटरफेस और आप डायरेक्टली WhatsApp कर सकते हैं, या फिर जो भी हो एप्लीकेशन को अगर आपको install करना है तो आप कोई भी ब्राउज़र में जाके उसको install कर सकते हैं, ओके। और अगर आपका कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग हमें WhatsApp कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.